हेलो बच्चों बच्चों आज स्पेशल बात करने का मैंने क्यों सोचा कि रीज़न है कि कई वीडियोस यूट्यूब पे आ रहे हैं और पहले भी आए हुए थे कि JEE जो मेन एग्जामिनेशन होता है उसकी प्रिपरेशन के लिए strategies different different teachers suggest करते हैं और वो यही चाहते हैं कि आपका भला हो और आप उन स्ट्रेटजीज से फ़ायदा उठा सकें। अभी सितंबर ख़त्म होने को है और अक्टूबर जल्दी ही चालू हो जाएगा। अक्टूबर नवंबर दो महीने आपके पास हैं। तो मेरा सोचना थोड़ा सा अलग है। देखिए, स्ट्रेटजी हर गेम के लिए बनानी पड़ती है, हर एग्ज़ाम के लिए बनानी पड़ती है। ये तो कोई नहीं कह सकता कि स्ट्रेटजी या Planning की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप कितनी भी Planning बना लें, कितनी भी स्ट्रेटजीज खड़ी कर लें, अगर आपके पास अंदर कंटेंट नहीं है, कंटेंट में कंप्रोमाइज़ आप कर रहे हैं, तो स्ट्रेटजी बनाने का कोई लाभ नहीं है। मेरा फिर से आप मैं अपनी बातों को एक्सप्लेन करूंगा कि एक बार मैंने कहानी पढ़ी थी, मैं उस राजा का नाम भी भूल रहा हूँ, कि जिसके पास सारी तोप गोले ख़त्म हो गए और दूसरों को जो शत्रु था जब उसके किले पे हमला कर रहा था तो उसको डराने के लिए उसने क्या किया, जितनी चीज़ें थीं, जितनी तोपें थीं, जितने सोल्जर्स थे, सैनिक थे, सबको किले के ऊपर वाली दीवार पे खड़ा कर दिया, जिससे कि शत्रु को ऐसा लगे कि इनके पास इतना ज़्यादा बारूद है, इतना ज़्यादा सैनिक हैं कि हम अगर हमला करेंगे तो बचेंगे नहीं। और उसको इसका बेनिफिट भी मिला कि शत्रु घबरा गया और वो वापस लौट गया और ये बच गए। देखिए, ये कभी कभी चीज़ें हो जाती हैं, लेकिन पढ़ाई में, एग्जामिनेशन में ये बैठने वाला बिल्कुल नहीं कि आपके पास कंटेंट ना हो, गोला बारूद ना हो और आप ये सोचें कि अपनी स्ट्रेटजी बना रखी है, उस स्ट्रेटजी के भरोसे JEE Mains जैसा पेपर, या मैं कहूँगा बोर्ड भी होगा उसके बाद एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद, उसमें आप बिना कंटेंट कंटेंट के अच्छा कर ले जाएं, ये थोड़ा बहुत ही मुश्किल काम है या लगभग नहीं हो पाएगा। स्ट्रैटेजी बनाना इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये देखना बहुत ज़रूरी है कि आपकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है। तो मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि बहुत स्टूडेंट्स क्या करते हैं ना, बार बार वीडियो देखते हैं नई नई Planning का, ऐसे प्लान करें तो क्या होगा, ऐसी स्ट्रेटजी करें तो कैसा होगा, ऐसा टाइम टेबल बनाएं तो कैसा होगा, सुबह करें तो कैसा होगा, शाम करें तो कैसा होगा, और दिन निकलते जाते हैं और पढ़ाई नहीं हो पाती। तो आप ये ध्यान रखिए कि Planning या स्ट्रेटजी जो आपको बनानी है आप बना लीजिए, लेकिन बहुत ज़्यादा समय उस पर खर्चा मत कीजिए, वरना वो इन्वेस्टमेंट की तरह, इन्वेस्टमेंट की जगह वो आपका एक्सपेंस साबित हो जाएगा। कहते हैं ना कि more analysis will lead more paralysis. जरूरत से ज़्यादा एनालिसिस, जोड़ तोड़ एक एक बिल्कुल घुस के एनालिसिस करने पे नुकसान हो सकता है। आप अपनी पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। अभी का जो वक्त है, अक्टूबर पूरा हाथ में है, नवंबर पूरा हाथ में है और दिसंबर भी कहीं नहीं जा रहा, वो भी पढ़ाई करेंगे जम के। आप बोर्ड की भी बात कर रहा हूँ, JEE Mains की भी बात कर रहा हूँ, तो उसमें पढ़ाई कंप्रोमाइज़ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कंटेंट अगर ढीला पड़ गया तो आप कुछ भी सोच लें कि इस टॉपिक से इतने क्वेश्चन, उस टॉपिक से उतने क्वेश्चन, अरे क्वेश्चन तो आएंगे, सॉल्व भी तो कर पाए आप। क्वेश्चन तो आपने देख ली कि दस टॉपिक हैं, आठ टॉपिक, ऐसा तो है नहीं कि दस में से तीन ही टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं और उसी से सवाल सारे आ जाने, ऐसा तो नहीं होना। अगर समझ एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए दस टॉपिक हैं, आठ के ऐसे सवाल हैं जो अक्सर आपको मिलते हैं, चलिए सात मान लेते हैं, सात के ऐसे सवाल हैं जो अक्सर आपको मिलते हैं, तो सात का कंटेंट तो मजबूत हो कि जो सवाल एग्जामिनेशन में आए, कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में, वो आप कर पाएँ। अब बोर्ड में तो डिमार्केशन मार्क्स, मार्किंग स्कीम या आ, कितने का वेटेज किसका है ये तो पहले ही पता रहता है। सी बी एस ई बोर्ड की बात कर रहा हूँ, JEE Mains की तो चलो अलग बात है कि थोड़ा बहुत उन्नीस बीस वो करते रहते हैं, लेकिन फिर भी कंटेंट तो चाहिए चाहिए। तो मेरा आपसे वीडियो बनाने का और आपको सचेत करने का या आपको कॉशन देने का मेरा इरादा हुआ कि आपको मैं बता दूं कि प्लानिंग और स्ट्रेटजी ज़रूर बनाइए, वो भी तो ज़रूरी है, लेकिन उस पर इतना ज़्यादा धावा ना बोल दीजिए, इतना ज़्यादा समय ना इन्वेस्ट कर दीजिए कि आपका पढ़ने का वक्त से निकल के वक्त स्ट्रेटजी और प्लानिंग में लग जावे, है ना। अगर मान लीजिए क्रिकेट टीम कोई क्रिकेट खेलने जा रही है, ऑस्ट्रेलिया के दौरे पे जा रही है, खूब प्लानिंग बढ़िया कर रखी है, बढ़िया लाभ मिलेगा, प्लानिंग करनी चाहिए, स्ट्रेटजी बनानी चाहिए, लेकिन खिलाड़ी फिर से हैं पता लगा, जो प्लानिंग स्ट्रेटजी बनाएंगे सब आउट हो जाएंगे, वहां झेल ही नहीं पाएंगे उस पिच पे। पर्थ की पिच होगी, बाउंसर पड़ेगी और धाराशाही इसके लिए नहीं है बाउंसर को झेलने की, अगर ऐसा सोच लें हम तो। कोई प्लानिंग कर लो, है ना। इसीलिए मैं आपसे फिर कहूंगा कि आप प्लानिंग जो बनाएं जरूर बनाएं, लेकिन जरूरत से ज्यादा उस पर फोकस ना कर जाएं। अपनी पढ़ाई पे ध्यान दें और जम के पढ़ें, क्योंकि जिस टॉपिक के सवाल आएंगे वो प्लानिंग से नहीं निकाल पाएंगे आप। प्लानिंग से टॉपिक तैयार किए जा सकते हैं, लेकिन टॉपिक के अंदर का कंटेंट आपको मजबूती से ही तैयार करना होगा पढ़ाई से। तो कंटेंट पे भी ज़रूर ध्यान दीजिए और ज़्यादा ध्यान दीजिए, मेरा मानना है। ये जो वक्त है ना, सितंबर लास्ट, अक्टूबर, नवंबर, ये पूरा वक्त ज़्यादा प्लानिंग का नहीं होना चाहिए आपके लिए, ज़्यादा फोकस होना चाहिए पढ़ाई के कंटेंट पे। प्लानिंग तो हर आदमी थोड़ी बहुत करता है कि हाँ भाई ये दस चैप्टर्स हैं, इनमें से नॉर्मली सात चैप्टर्स के सवाल इस तरह के ज़्यादा आते हैं, ये कोई बड़ी विशेष प्लानिंग नहीं, तो आप करते हैं और चीज़ें दी भी रहती हैं कई जगह। तो बस मैंने कहा आपको क्वेश्चन कर दें, पढ़ाई को बिल्कुल ना भूलें, डटे रहें, जम के पढ़ें और इन्वेस्टमेंट करें पढ़ाई में। इन्वेस्टमेंट का मतलब हो गया टाइम जो लगा रहे हैं। बहुत ज़्यादा स्ट्रेटजी बनाने के चक्कर में इस वक्त बिल्कुल ना रहें, वरना आपका टाइम किल होगा और इस चक्कर में आपका जो माइंडसेट है वो तिकड़म में ही उलझा रहेगा कि इसको मैं ऐसे कर लूँ तो क्या होगा, इसको मैं वैसे कर लूँ तो क्या होगा, और करेंगे कुछ नहीं आप, no action will be taken, केवल थ्योरेटिकल हवाई फायरिंग चलती रहेगी। तो ये बिल्कुल आप ना करें, आपका एक्शन होना चाहिए, पढ़ाई का काम तो पढ़ाई से होगा। तो बस यही कहना था, wish you all the best. JEE Mains की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर सेलेक्ट हो, ईश्वर करे आपका सिलेक्शन हो और सी बी एस ई बोर्ड में आप सफलतापूर्वक आगे बढ़ें। जम के पढ़ें, प्लानिंग भी करें, लेकिन जम के पढ़ें और आगे बढ़ें। God bless you.